साठ सत्तर के दशक की बेहतरीन एक्ट्रेस की बात हो तो आशा पारेख का नाम सबसे ऊपर आता है। एक समय था जब आशा का इंडस्ट्री में सिक्का चलता था। अपने बबली नेचर और खूबसूरती से लाखों लोगों का दिल जीतने वाली एक्ट्रेस का आज जन्मदिन है। लाखों लोग एक्ट्रेस से प्यार करते थे, लेकिन एक्ट्रेस की ज़िंदगी में प्यार की कमी रही और वो ताउम्र अकेली ही रह गई। आज हम आपको आशा पारेख से जुड़ी कुछ ऐसी बातें बताने जा रहे हैं जिन्हें कम लोग ही जानते होंगे। आशा पारेख का जन्म 2 अक्टूबर 1942 को गुजरात में हुआ था। एक्ट्रेस की माता मुस्लिम और पिता गुजराती थे। इक्यासी साल की हो चुकी आशा ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट की थी। आज आशा किसी पहचान की मोहताज नहीं है। एक्ट्रेस ने अपने एक्टिंग करियर में इंडस्ट्री को कई बेहतरीन फिल्में दी है। उनकी एक अदा पर लोग मर मिटते थे। एक्ट्रेस ने फिल्म दिल दे के देखो में अपनी शानदार एक्टिंग से रातों रात ऐसी पहचान बनाई कि वो घर घर में फेमस हो गई। निर्माता सुबोध मुखर्जी और nasir Hossain ने उन्हें इस फिल्म का ऑफर दिया था, जिसमें उनके अपोजिट शम्मी कपूर थे। इस फिल्म की कामयाबी के बाद एक्ट्रेस ने फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और हिट पे हिट फिल्में देती गई। लाखों लोगों के दिलों पर राज करने वाली आशा पारेख असल जिंदगी में बिल्कुल अकेली हैं। हालांकि एक्ट्रेस ने भी कभी किसी को दिल दिया था, लेकिन घर तोड़ने वाली औरत न बनने का फैसला कर अपने प्यार को कुर्बान कर दिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक आशा निर्माता nasir Hossain के प्यार में पागल थी, लेकिन नासिर पहले से ही शादीशुदा थे। ऐसे में किसी का बसा बसाया घर न तोड़ने का फैसला करते हुए आशा ने अपनी राहें अलग कर ली। एक्ट्रेस नासिर से इतना प्यार करती थी कि कभी किसी और से दिल न लगा पाई और आज वो बिल्कुल कुंवारी है। तो कैसी लगी आप सबको हमारी ये वीडियो? ऐसे ही और वीडियोज और स्टोरी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बगल की घंटी जरूर बजाएं।